हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का उत्कर्ष डिजिटल प्लेटफॉर्म पर और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त नरेंद्र चौधरी। और जैसे ही राजस्थान सरकार के द्वारा ये कहा गया कि हम आने वाले समय के अंदर रीट का एग्जाम करवाएंगे, आप लोगों के मन में बहुत सारी शंकाएं और प्रश्न आने जायज थे और उन्हीं प्रश्नों में से कुछ प्रश्न ऐसे थे जो हम लोगों ने आप लोगों से रैंडमली कलेक्ट किए और उन प्रश्नों के जवाब हम लोग रेगुलर आपको दे रहे हैं। और उनमें से एक प्रश्न निकल के आया था कि सर REET 2025 को यदि हम टारगेट मान के चलें तो लेवल टू SST की बात करें, इसका सिलेबस क्या हो सकता है, इसका पेपर का पैटर्न क्या हो सकता है और इसकी तैयारी कैसे करें, इन सब बातों की चर्चा आज हम लोग करने वाले हैं। यदि आपका सपना है REET 2025 तो आपका क्या प्लानिंग हो सकती है, आप कैसे आपको सिलेबस देखना है और कैसे पेपर का पैटर्न हो सकता है, इन सब बातों की चर्चा हम लोग करने वाले हैं। अब देखो करते हैं इसके सेशन की शुरुआत। जी हाँ, पहले मैंने मेरे पीछे कुछ स्लाइड लिख रखी है और इस स्लाइड पर बहुत सारी बातें हैं, वो बाद में समझाऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि लास्ट जो रीट का एग्जाम हुआ था, एक चीज सुनना, जो अपने लास्ट रीट जो हमारी लगी थी वो लास्ट reet exam लगा था मेरे बच्चों वर्ष 2022 के अंदर। 2022 के अंदर अपना लास्ट रीट का एग्जाम लगा था। तो इसका मतलब है, एक तो यदि हम सिलेबस की बात करें, यदि आपके मन में शंका है, आपके मन में डाउट है कि यार सिलेबस कैसे हो सकता है, तो एग्जैक्ट अभी तो हम लोग ये मान सकते हैं सिलेबस को लेकर के कि हमारा सिलेबस जो होगा वो 2022 रीट के अनुसार ही होगा। हो सकता है कुछ मामूली सा फेरबदल हो जाए। तो एक शंका का निवारण तो आपका हो जाना चाहिए कि सर हमारा सिलेबस क्या होगा यदि हम रीट लेवल सेकंड SST की तैयारी कर रहे हैं तो बेटा आपका सिलेबस जो होगा वो एग्जैक्ट ये मान के चल सकते हैं कि लास्ट जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग हो सकता है कुछ राजस्थान का वेटेज वगैरह बढ़ा दिया जाए, ऐसा कुछ हो सकता है राजस्थान के स्टूडेंट को प्रायोरिटी में रखते हुए। उसके बाद आता है कि सर पैटर्न की बात करें तो ये तो हो गया आपके सिलेबस की बात। उसके बाद आता है सर हम एग्जाम पैटर्न की बात करें तो एग्जाम पैटर्न वही आपके होने वाले हैं कि रीट के अंदर 150 मार्क्स का पेपर होगा आपका। एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा लग रहा है कि इस बार भी वही 150 मार्क्स का पेपर होगा, जहां पर आपको 60% लाने, अर्थात 90 नंबर यहां से लाने, क्योंकि रीट जो है ये आपके एक पात्रता परीक्षा है, 90 नंबर लेकर आने आना है, क्योंकि रीट आपकी पात्रता परीक्षा है, ये आपकी फाइनल एग्जाम नहीं है। इस फाइनल इसके बाद आपकी थर्ड ग्रेड की एग्जाम होगी। तो यदि हम सिलेबस की बात करें 2022 को, अभी आपको उसी को फॉलो करना है, उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को चलना है। और 2022 में हमारा जो रीट का सिलेबस था उसके एसएसटी की बात करें उसके चार पोर्शन थे। पहले में आपके बाल विकास एवं शिक्षण विद्या थी जो कि आपके लगभग 30 नंबर के आ रहे थे। उसके बाद में भाषा, आपके यहाँ पे लैंग्वेज थी, भाषा एक पहली भाषा थी और भाषा नंबर दो, यहां पर हिंदी भी हो सकती है, इंग्लिश भी हो सकती है, संस्कृत भी हो सकती है, उर्दू भी हो सकती है, सिंधी भी हो सकती है, पंजाबी, जो आपको चूज करना है वो यहां से। और नंबर तीसरा पोर्शन था यहां पे भाषा नंबर दो, ये भी आप अपनी इच्छा अनुसार चूज कर सकते हो, तीस तीस नंबर का था। और उसके बाद में सामाजिक अध्ययन जो आपका जीके वाला पोर्शन था, जहां पर राजस्थान की हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, ये सब बातें यहां से थी। 60 नंबर का अर्थात 150 नंबर का पेपर जो आपका होता था रीट का, एग्जैक्ट हमें इसी सिलेबस को फॉलो करना है और इसी एग्जाम पैटर्न को फॉलो करना है। लेकिन अब सबसे बड़ी चीज है कि सर हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए, हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए, क्योंकि बेटा यहां से सबसे सोचनीय विषय यही है और सबसे बड़ा ये कहें कि सबसे बड़ा क्रूशियल पॉइंट भी ये कि हमारी प्लानिंग कैसी होनी चाहिए। क्या हमें रीट को लेकर के प्लानिंग करनी चाहिए या हमें थर्ड ग्रेड को एग्जाम को लेकर के प्लानिंग करनी चाहिए, क्योंकि ये पात्रता परीक्षा है और इस पात्रता परीक्षा के बाद अपने यहाँ पे थर्ड ग्रेड की एग्जाम होगी और उस थर्ड ग्रेड के एग्जाम के अकॉर्डिंग कुछ सिलेबस मैंने यहाँ पे लिखा है ताकि उसके अकॉर्डिंग हम तैयारी कर सके। होता क्या है, यदि बच्चे ने अभी अपना टारगेट रखा कि सर मुझे reet ki taiyari रखनी है और इसी का टारगेट रख के रखा, तो उसके बाद में हो सकता है जैसे ही वो रीट क्लियर हो जाएगी उसके बाद में थर्ड ग्रेड का आएगा तो मन में थोड़ी सी भ्रांतियां पैदा कर सकता है कि यार अब मेरा होगा कि नहीं होगा। तो यहां से कुछ चीजें क्लियर कर दूं कि बेटा रीट और थर्ड ग्रेड के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपके सिमिलर सी आती हैं, तो आप दोनों आपको उन सिमिलर पोर्शन के साथ साथ याद रखते हो आपको शुरुआत में रीट के ऊपर भी फोकस करना होगा क्योंकि इसे क्लियर करना है। जैसे हम बात करें यहां से आपके बाल विकास एवं शिक्षण विधियों की बात करें, ये आपके यहां से काम आ सकता है, शैक्षणिक मनोविज्ञान और शैक्षणिक विधियां, इन दोनों में काम आ सकता है। इसका मतलब यदि आप रीट और थर्ड ग्रेड दोनों को एक साथ पढ़कर पढ़ सकते हो तो दोनों को कॉम्बिनेशन करके पढ़ सकते हो ताकि रीट भी निकल जाए और रीट के बाद में आपके मन में ऐसा कॉन्फिडेंस हो कि थर्ड ग्रेड का लगभग 50% परसेंट पोर्शन तो हमने पढ़ रखा है। उसके बाद में जैसे सामाजिक अध्ययन जीके की बात करें, ये जीके वाला पोर्शन जो है ये पूरा का पूरा आपको मिलने वाला कहां पर, ये राजस्थान जीके वाले पोर्शन के अंदर आ जाएगा जी, यहां पर है इसका। इसके अलावा अब भाषा की बात करें वो यहां पे नहीं है। हाँ, विषय ज्ञान है, एक विषय ज्ञान जो है वो आपके यहां से आ जाता है और विषय ज्ञान वाली चीजें आपको ध्यान में रखनी होगी। इसका मतलब है कि मेरे बच्चों सिलेबस तो वही 2022 वाला होगा, पक्की बात है, थोड़ा सा परिवर्तन हो सकता है, एग्जाम पैटर्न में भी हो सकता है। लेकिन यहाँ पे तीसरा जो बिंदु था कि सर कैसे तैयारी करें, तो तैयारी कैसे करें, अब हमारे पास दो टाइप के स्टूडेंट है। पहला स्टूडेंट तो वो होगा जो कि रीट और थर्ड ग्रेड दोनों की तैयारी कर रहा है, क्योंकि पहली बार रीट दे रहा है और थर्ड ग्रेड दोनों की तैयारी कर रहा है, तो उसकी प्लानिंग ऐसी होनी चाहिए कि भैया मेरी रीट भी निकल जाए और उसके बाद में मेरी थर्ड ग्रेड की तैयारी बेहतर हो सके, ताकि मैं एग्जाम के समय में इसको प्रॉपर टाइम दे सकूं। और जिस बच्चे को रीट नहीं देनी है उसको तो फोकस करना ही नहीं है, उसको तो यहां पे फोकस करना है। तो इसका मतलब रीट और थर्ड ग्रेड की जो तैयारी कर रहे हैं उनके मन में शंका नहीं रखनी है, आपको सिर्फ reet ki taiyari इतनी ही करनी है कि आपके 90% आ जाएं और उस तैयारी के साथ साथ आपके थर्ड ग्रेड की तैयारी हो, अर्थात यहां से वो पोर्शन तो आपका 100% होना ही चाहिए जो यहां पर है। समझ रहे हो बात को? यहां से जो जो पोर्शन आपके रीट में है जो और वही पोर्शन जो आपके थर्ड ग्रेड में है वो तो आपका 100% करना है, छोड़ना नहीं। आप सोचो कि सर 90 लेके आने तो सर मैं कौन सा पोर्शन कर लूं तैयार? अरे भाई कौन सा पोर्शन तैयार करना है ये मैटर नहीं करता, आपको वो पोर्शन तैयार करना है जो एग्जैक्ट आपके थर्ड ग्रेड में तो है।
यदि थर्ड ग्रेड में जो है और वही आपके रीट में, उसको तो 100% करना ही करना है, क्योंकि फिर आगे नहीं पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा यदि आपको लग रहा है कि अभी भी हमारा 90 नंबर नहीं बन रहे, तो फिर उसके बाद एक्स्ट्रा पोर्शन के ऊपर जाना है। तो पहले आपका टारगेट रीट के अंदर वो होगा कि उस पोर्शन को तैयार करो जो आपकी थर्ड ग्रेड के अंदर है, ताकि इसके आधार पर आप सिलेक्शन ले सको और उसके बाद में बाकी पोर्शन पे तैयार करना है। तो ऐसे बहुत सारे प्रश्नों के जवाब और भी आपको मिलते रहेंगे, लेकिन इस बार प्लानिंग बड़ी तगड़ी वाली होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे मौके बार-बार नहीं मिलेंगे, क्योंकि रीट और उसके बाद थर्ड ग्रेड और सपना जो है थर्ड ग्रेड का इस बार आपको पूरा करना है। तो बस मेरे बच्चों अभी के लिए इतना सा, धन्यवाद।